The enthalpy change for the conversion of ये जो Cl2 गैस है उसको Cl नेगेटिव एक्वस में इज, ये वैल्यू वैल्यू दी है, डिसोसिएशन, इलेक्ट्रॉन गेन एंथैल्पी दी हुई है और हाइड्रेशन एंथैल्पी दी हुई है। देखिए सिंपल सा फंडा है ये, हाफ सी एल टू को, अब यहाँ पे गैस है, ठीक है, हम जो जनरल इग्नोर कर देते हैं गाइस इन चीज़ों में, लेकिन देखिए यहाँ पे इंपॉर्टेंस है इसकी। जब हाफ सी एल टू को सबसे पहले तो आप डिसोसिएट करेंगे एटम्स में, ये बेसिकली मॉलिक्यूल है, ठीक है, एटॉमिक क्लोरीन में कर दिया। सो फर्दर इसको आप कन्वर्ट करते हो सी एल नेगेटिव में, ओके, ये स्टिल गैसियस स्टेट में, बेसिकली इसने इलेक्ट्रॉन ले लिया और सी एल नेगेटिव हो गया, और उसके बाद में ये कन्वर्ट हो जाता है एक्वस स्टेट में सी एल नेगेटिव। समझ में आया? अब आप देखें यहाँ तीन एनर्जी रिक्वायरमेंट हो तीनों दी हुई है, तो जो ये वाली एनर्जी है हाफ सी एल टू को इसमें सी एल नेगेटिव में कन्वर्ट करने में, तो ये क्या हो जाएगा, हाफ इंटू हाफ है यहाँ पे, तो del dissociation of enthalpy basically C L gas को इसने क्या किया, एक इलेक्ट्रॉन लेके ये सी एल नेगेटिव बना दिया, तो obviously guys electron gain enthalpy use हो रही है, तो वो क्या होगी आपकी ये वाली, तो del E G H electron gain enthalpy हो गई, ओके। और सी एल इसको कन्वर्ट किया गैस को एक्वस में, बेसिकली हाइड्रेशन हो गया, तो इसको क्या हो जाएगा डेल एच हाइड्रेशन। तो जब मैं कहता हूं enthalpy change for the conversion of this to this, this to this, मतलब ये प्लस ये प्लस ये, तो क्या हो जाएगा, ये क्या हो गया हाफ ऑफ 240, हाफ ऑफ 240 हो गया, ये क्या हो गया माइनस है तो माइनस सिंपल साइन के साथ यूटिलाइज यूज करती रहिए, और माइनस यहाँ ये बेसिकली प्लस, ये भी माइनस हो तो माइनस थ्री एट्टी, सब के सब किलो जूल में, मुझे कोई टेंशन की जरूरत नहीं है। पूरे को आप जब कैलकुलेट करोगे आपका आंसर आ जाएगा six one zero with minus sign, तो ठीक है माइनस यहाँ दिया हुआ ये six one zero will be your correct answer, kilo joule per mole में ही है ना, तो सबकी यूनिट सेम है। आई होप गाइज आपको ये क्वेश्चन समझ में आया होगा।